हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sociology classes by पे। तो आज हम देखने वाले हैं एमपी सेट 2023 के जो अभी अभी एग्ज़ाम हुआ है पीवाईक्यूज के रूप में देखेंगे पेपर को। तो हम केवल यहाँ पे हिंदी प्रश्न को ही पढ़ेंगे, अगर जो इंग्लिश में देखना चाहते हो साइड में इंग्लिश भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। हाँ, तो पेपर काफ़ी न ईजी था न ही टफ था, बहुत मॉडरेट था, तो हम उसकी एनालिसिस करेंगे। तो आइए देखते हैं। उससे पहले ज़रूरी सूचना यह है कि हमारा टेलीग्राम चैनल रन करता है, जहां पर आप नाइन ए एम और नाइन पी एम पर लाइव क्विज कर सकते हैं। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के थ्रू जुड़ सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तो प्रश्न है, एम एन श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की अवधारणा का प्रयोग निम्नलिखित में से किस पुस्तक में किया है? तो संस्कृतिकरण की जो अवधारणा का प्रयोग एम एन श्रीनिवास करते हैं वह अपनी पुस्तक the religion and society among the Coorgs of South India में करते हैं। अगला प्रश्न है, मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया के कितने प्रकारों का उल्लेख किया है? तो मैक्स वेबर ने चार प्रकार के क्रियाओं का उल्लेख किया है। इसके साथ साथ कभी-कभी पूछता कितनी प्रकार की सत्ताओं की बात करते हैं, तो तीन प्रकार की सत्ताओं की बात करते हैं। अगली प्रश्न है कि स्टडीज इन एथनोमेथोडोलॉजी पुस्तक के लेखक कौन हैं? अल्फ तो स्टडीज इन एथनोमेथोडोलॉजी के जो लेखक हैं वह हेराल्ड गारफिंकल हैं। तो हम केवल उत्तर उत्तर देख रहे हैं ताकि कि पूरा जो है प्रश्न कवर हो जाए, क्योंकि हंड्रेड प्रश्न है। तो समाजशास्त्र में सामाजिक तथ्यों के अध्ययन पर किसने बल दिया है? सोशल फैक्ट की कौन बात करते हैं? तो सामाजिक तथ्यों की बात करते हैं इमाइल दुर्खीम। अगला है structure and function in primitive society. तो यह पुस्तक जो है बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, लगभग हर ही हर दूसरे पेपर में यह प्रश्न आता ही आता है। तो structure and function in primitive society जो पुस्तक है इसके लेखक आर रेडक्लिफ ब्राउन है। अगला है, भारत में जाति भारतीय आर्य संस्कृति का ब्राह्मण बालक है जो गंगा यमुना के मैदानों पर पोषित हुआ है और उधर से देश के अन्य भागों में पहुंचा है। यह कथन किसका है? तो यह जो कथन संबंधित है यह जी एस घुरिये से संबंधित है कि भारत में जाति भारतीय आर्य संस्कृति ब्राह्मण बालक है जो गंगा यमुना के मैदानों में पोषित हुआ है, उसके बाद सारे देश में प्रसार हुआ है या अन्य भागों में प्रसारित हुआ है। अगला है the phenomenology of the social world पुस्तक के लेखक कौन है? तो the phenomenology of the social world पुस्तक के लेखक जो है वह अल्फ्रेड शुट्स हैं। अगला प्रश्न है, अपनी किस पुस्तक में इरविन गॉफमैन ने नाटकीय उपागम अभिनय शास्त्र उपागम का उल्लेख किया है? तो इन्होंने अपनी पुस्तक the presentation of self in everyday life पुस्तक जो है उसमें नाटकीय उपागम या अभिनय शास्त्रीय उपागम का प्रयोग करते हैं। इनके अलावा नाट्य की नाट्य शास्त्र की बात करते हैं जैक्स डरीडा। अगला है, किसने आधुनिक समाज के लिए नेटवर्क को मूल इकाई माना है? तो आज आधुनिक समाज को नेटवर्क अर्थात नेटवर्क सोसाइटी की बात कौन करते हैं? तो आधुनिक समाज के लिए नेटवर्क को मूल इकाई मानने वाले जो विचारक हैं वह मैनुअल कैसल्स हैं। अगली है annihilation of the caste, annihilation of the caste पुस्तक के लेखक कौन है? तो एलिहेनेशन ऑफ द कास्ट पुस्तक के लेखक जो है बी आर अंबेडकर जी। अगला है, किसी विशेष समय बिंदु पर तथ्य संग्रहण वाला अध्ययन अभिकल्प कहलाता है। तो किसी विशेष अर्थात एक ही समय पर तथ्यों का हम अध्ययन करते हैं जब, तो उसे क्रॉस सेक्शनल स्टडी कहते हैं या प्रतिनिध्यात्मक कहते हैं। और जब एक ही चर पे अलग-अलग समय में हम अध्ययन करते हैं तो उसे देशांतरी या लॉन्गिट्यूडनल स्टडी कहते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किस ने औसत के साथ बीजगणितीय रूप में हेरफेर नहीं किया जा सकता है? तो किस जो है सेंट्रल टेंडेंसी है उसमें जो है हेर फेर नहीं किया जा सकता है बीजगणितीय रूप में, अर्थात एक्स वाई का मान नहीं रखा जा सकता है। तो जो यहाँ पे हो जाएगा आंसर वह बहुलक होगा, क्योंकि बहुलक जो होता है इसमें कई तरह के अंक जो है दिए रहते हैं जो अंकगणितीय रूप में होते हैं और उनमें जिनकी सर्वाधिक संख्या होती है उसी को हम बहुलक मानते हैं। तो उसमें एक्स वाई का मान रख के हम उसको नहीं निकाल सकते। बाकी माध्य और माध्यिका में हम फ्रिक्वेंसी के लिए बीजगणितीय स्वरूप का जो है प्रयोग करते हैं।
अगला है, यह कथन किसका है कि मैंने अपना शोध असहभागी प्रेक्षक के रूप में प्रारंभ किया, जैसे ही मैंने समुदाय में स्वीकृत हुआ मैंने लगभग अपने आप को जो है गैर प्रेक्षक सहभागी के रूप में पाया था। यहाँ पे थोड़ा सा इस प्रश्न में गलत है। यहाँ असहभागी प्रेक्षक के रूप में प्रारंभ किया था और जैसे ही समुदाय में गए तो इन्होंने पाया कि वह समुदाय के क्या है, सहभागी रूप में वो हो गए। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वह विलियम एफ वाइट होगा। विलियम वाइट का मान कहना था कि जब मैंने किसी अपना शोध प्रारंभ किया तो मैं असहभागी प्रेक्षक के रूप में कार्य कर रहा था, लेकिन जैसे ही अध्ययन करते करते हमें एहसास हुआ कि मैं उस समूह का सदस्य या सहभागी बन गया हूँ। अगला है scientific social survey and research पुस्तक किसने लिखी है? तो scientific social survey and research जो पुस्तक है वह पीबी एंग से संबंधित है। अगला है, शोध में निष्कर्षों को दोहराने की क्षमता कहलाती है। तो जब हम शोध में निष्कर्षों को बार-बार दोहराते हैं तो हमें उस पर क्या होती है, विश्वास बढ़ जाता है, विश्वसनीयता बढ़ती है, रिलायबिलिटी बढ़ जाती है। तो राइट आंसर विश्वसनीयता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक अनुसंधान में वैयक्तिक अध्ययन अर्थात केस स्टडी, यहाँ पे देखिए टाइपिंग मिस्टेक हो गया, केस स्टडी का उपयोग करने वाला प्रथम व्यक्ति था। तो केस स्टडी का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है? तो फ्रेडरिक लिप्ले जो है केस स्टडी या वैयक्तिक अध्ययन पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, किस प्रकार की नमूनाकरण की विधि आदर्श रूप से अनुकूल है जहां पर जनसंख्या के बारे में कोई ज्ञान नहीं है? तो जब हमें जनसंख्या के बारे में कोई ज्ञान नहीं होता है तो हम स्नोबॉल निदर्शन का प्रयोग करते हैं या इसको चैन सैंपलिंग भी कहते हैं। अगला है, समाज मिति से संबंधित है। तो समाज मिति से कौन संबंधित है? तो समाज मिति जो है जे एल मेरोनी मोरोनो द्वारा अवधारणा दी गई है। अगला प्रश्न है, ये ये सब जो है ऑलरेडी किसी न किसी रूप में पी वाई क्यू किसी न किसी एग्जाम में पूछे ही गए हैं। तो अगला प्रश्न है, जब एक चर गुणात्मक हो दूसरा चर मात्रा मात्रात्मक हो, अर्थात एक चर क्वालिटेटिव हो और दूसरा क्वांटिटेटिव हो, तो दोनों के मध्य सहपरिवर्तित ज्ञात करने के लिए अर्थात सहसंबंध ज्ञात करने के लिए, कोरिलेशन या कोवेरिएशन ज्ञात करने के लिए हमें किस माप का प्रयोग करना चाहिए या किया जाता है? तो जब एक चर गुणात्मक हो दूसरा मात्रात्मक हो तो काई स्क्वायर का प्रयोग किया जाता है।
अगला है, निम्न में से किस शोध में नियंत्रण समूह कंट्रोल्ड ग्रुप सम्मिलित होता है? तो कंट्रोल ग्रुप, ग्रुप जो है केवल एक ही प्रयोग में या शोध में लिया जाता है, वह है एक्सपेरिमेंटल या प्रयोगात्मक शोध विकल्प में स्वतंत्र चर और नियंत्रण चर की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अगला है संरचना। समाजशास्त्र में संरचना शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया है? तो समाजशास्त्र में संरचना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हर्बर्ट स्पेंसर करते हैं। और कभी भी पूछ ले कि प्रकार शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है तो हर्बर्ट स्पेंसर हैं। और इनसे संबंधित एक सामाजिक उद्विकास की इन्होंने सिद्धांत दी है, वो भी पूछी जाती है। अगला है, संस्कृति की तीन विशेषताओं आदर्शात्मक संस्कृति, इंद्रियपरक संस्कृति, आदर्शवादी संस्कृति का उल्लेख किसने किया है? तो यह भी प्रश्न जो है अभी तक हाल फिलहाल में जितने भी एग्जाम हुए हैं उनमें किसी न किसी रूप में पूछा गया है। तो यह जो संबंधित है पी ए सोरोकिन से संबंधित है। अगला है, निम्न में से कौन सा समुदाय का अनिवार्य तत्व नहीं है? तो समुदाय में हम की भावना पाई जाती है, सामान्य जीवन होता है, निर्भरता की अंतःनिर्भरता की भावना भी देखी जाती है, लेकिन समुदाय का व्यक्ति जो है जन्मजात से ही सदस्य होता है, ऐच्छिक सदस्यता जो है समिति में होती है। तो यहाँ राइट आंसर हमारा ऐच्छिक सदस्यता होगा। अगला प्रश्न है, सामाजिक परिस्थिति की अवधारणा का किस विद्वान ने, ने प्रयोग किया है या संबंधित है? मैकाइबर एवं Page, Kingsley Davis, Ralph Linton या विल्बर्ट मुरे। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह राल्फ लिंटन ने सामाजिक परिस्थिति या सोशल स्टेटस की बात कही है। अगला है, नातेदारी में व्यवहार उस प्रथा को क्या कहा जाएगा जिसमें मामा द्वारा भांजे और भांजियों को अन्य सभी रिश्तेदारों की अपेक्षा अधिक प्राथमिकता सॉरी प्राथमिकता दी जाती है। तो जहाँ पर मामा को अधिक प्राथमिकता दी जाती हो तो वहाँ पे जो संबंध बनता है मातुलेय बनता है, और जहाँ पे बुआ को अधिक प्राथमिकता दी जाती है तो वहाँ पर पितृत्व श्रेय संबंध देखने को मिलता है। और परिहार और परिहास से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो परिहार शब्द होता है जब एक दूसरे के बीच दूरियां हों, जैसे जेठ और क्या कहते हैं उसके भाई की पत्नी। उसके बाद परिहास, परिहार शब्द की जो अवधारणा दी है वह टाइलर ने दी है।
उसके बाद और परिहास की जो अवधारणा की बात करते हैं वो रेडक्लिफ ब्राउन कहते हैं। परिहास संबंध जैसे जीजा साली का संबंध होता है। अगला है धर्म की उत्पत्ति के सिद्धांत अथवा टोटमवाद के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो टोटमवाद की बात करते हैं दुर्खीम, प्रकृतिवाद, धर्म के प्रकृतिवाद के सिद्धांत की बात करते हैं मैक्स मूलर, और धर्म के जीव जीव सत्तावाद की बात करते हैं एल्विन टाइलर, या आत्मवाद की बात करते हैं टाइलर। स्पेंसर सामाजिक विकास से संबंधित है। अगला है हम समितियों के सदस्य होते हैं, संस्था के नहीं। यह भी लगभग हर एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन माना जाता है, मैकाइवर और पेज का है। अगला प्रश्न है किसने कहा है कि शिक्षा का अर्थ नई पीढ़ियों को औपचारिक रूप से सामाजिक विरासत हस्तांतरित हस्तांतरित करना है? तो यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है, जो आंसर की दिया हुआ है वह जिन्स बर्ट है, लेकिन इससे संबंधित बात शिक्षा एजुकेशन से संबंधित दुर्खीम भी बात करते हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती है और पार्सन्स भी करते हैं। तो हम आंसर की को ही मान के चलेंगे जिन्सबर्ट तो। अगला है सामाजिक स्तरीकरण के प्रकार्यात्मक रूप में अनिवार्य मानने वाले विद्वान कौन है? तो यह भी क्वेश्चन हाल फिलहाल के सभी एग्जामों में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि सामाजिक स्तरीकरण में प्रकार्यात्मक रूप का प्रयोग किसने किया है? तो डेविस और मुरे हैं, इनके अलावा पार्सन्स कहीं कहीं भी दे देता है। अगला है किसने कहा है कि संस्कृतिकरण की प्रक्रिया दो तरफा प्रक्रिया है? तो इस क्वेश्चन में भी थोड़ा सा डाउट है। तो यहाँ जो आंसर की में है वह राइट आंसर है एम एन श्रीनिवास, लेकिन योगेंद्र सिंह भी इसकी बात जो है करते हैं। अगला है आंद्रे बेतई के अनुसार कृषि सामाजिक संरचना का अध्ययन किन मुद्दों के चारों ओर घूमता है? तकनीकी व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था, दोनों। तो आंद्रे बेतई के अनुसार जो कृषि सामाजिक संरचना है वह तकनीकी व्यवस्था और सामाजिक व्यवस्था दोनों के चारों ओर घूमता है कि कृषि में किस तरह तकनीकियां शामिल हुई हैं और उस हिसाब से सामाजिक व्यवस्थाओं में परिवर्तन किस प्रकार से हुआ है, तो इसकी चर्चा आंद्रे बेतई जो है करती है। अगला है किसके अनुसार ब्रिटिश काल में भारतीय गांव छोटे गणराज्य हैं? तो यहाँ राइट आंसर होगा सर हेनरी एस मेन ने के अनुसार जो है ब्रिटिश काल में जो भारतीय गांव थे वह छोटे छोटे गणराज्य थे।
अगला प्रश्न है, लुइस वर्थ द्वारा शहरीकरण की स्थिति निर्धारक करने के लिए किन मानदंडों की पहचान नहीं की गई है? आकार, घनत्व, जनसंख्या की समरूपता, जनसंख्या की विषमता। तो जनसंख्या की समरूपता जो है शहरों में नहीं देखी जाती, तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा सी। इसके अलावा आकार, घनत्व और जनसंख्या की बात करते हैं। अगला है, कौन सी जाति व्यवस्था को, कौन जाति व्यवस्था को हिंदू धर्म में फौलादी ढांचा मानते हैं? A R Desai, Y Singh, M N Srinivas या नंदू राम। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वह ए आर देसाई हैं, जिन्होंने हिंदू धर्म का फौलादी ढांचा जाति व्यवस्था को माना। अगला है, भारतीय समाज में कितने अधिक समूहों की चर्चा की गई है जो आधिकारिक रूप से जनजातियों के रूप में नामित किए गए हैं? तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वह 600, लेकिन एग्जैक्ट जो आंकड़ा है वह लगभग 700 के पास है, लगभग 697 के आसपास है। अगला है, सूची एक को सूची दो को सुमेलित करना है नीचे दिए गए कूटों के अनुसार। पुस्तक है और उनसे संबंधित लेखक दिए हुए हैं। तो यहाँ है प्रोटोजेन एंड द एक्सप्लॉयटेशन नामक पुस्तक जो संबंधित है वह जॉन ब्रीमैन से संबंधित है। पीजेंट स्ट्रगल इन इंडिया की बात करते हैं A R Desai. Peasant movement in India की बात करते हैं डी एन धनाग्रे। और Champaran and Mahatma Gandhi, Champaran and Mahatma Gandhi की बात करते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो एक बार फिर से देख लीजिए, पेट्रोजेने पेट्रोनेज एंड द एक्सप्लॉयटेशन जो पुस्तक संबंधित है वह जॉन बियरमैन से संबंधित है। Peasant struggle in India A R Desai. Peasant movement in India मतलब किसान आंदोलन की जो अध्ययन करते हैं वह धनाग्रे करते हैं। और ए आर देसाई जो है किस तरह किसानों की स्थिति है उसके बारे में जो है चर्चा करते हैं ए आर देसाई। चंपारण और गांधी जी के सत्याग्रह आंदोलन की चर्चा राजेंद्र प्रसाद ने किया है। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा सी।
अगला है, किसके अनुसार बाजार में नेतृत्व करने वाले, शहरीकरण को धीमा करने वाले या हतोत्साहित करने के सभी प्रयास विफल और अनुत्पादक रहे हैं? तो यहाँ राइट आंसर जो होगा वह रोजर जेटर। तो एक अच्छ-, ऐसे प्रश्न होते हैं जो नए होते हैं, जो कि किसी को नहीं आता है, तुक्का मार दिए सही हो गया, सही हो गया। और ऐसे प्रश्न आपको खास करके सिलेबस वाले डिपार्टमेंट में मिलेगा भी नहीं। तो रोजर जेटर का मानना है कि बाजार के नेतृत्व करने वाले, शहरीकरण को धीमा करने वाले या हतोत्साहित करने वाले सभी प्रयास जो है विफल और अनुत्पादक रहे हैं। अगला है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। तो यहाँ पे देखते हैं कौन से कौन से कॉन्सेप्ट हैं। तो किराएदार और उपकिराएदार बटाईदारों से किराया एकत्र करना, तो किराया एकत्र करने का कार्य जो करता है वह मालिक करता है। खेतों में काम करने वाले कृषक जिनकी संपत्ति में हित निहित हो, तो जब संपत्ति में हित निहित होंगी तो वह किसान होंगे। उसके बाद दिया है मुख्य रूप से अन्य की भूमि पर काम करके अपनी आजीविका कमाना, मतलब दूसरों के भूमि पर कार्य करके जब आजीविका कमाते हैं तो वह मजदूर हो जाते हैं। और बिना सुरक्षा के पट्टे पर दूसरों के लिए खेती करना, तो यह बटाईदार का कार्य होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा बी। अगला है, यहाँ पर पुस्तक दिए हैं और उनसे संबंधित लेखक, इनको जो है मैच कराना है। तो डिक्लाइन ऑफ द वेस्ट, तो डिक्लाइन ऑफ द वेस्ट की बात करते हैं Oswald Spengler. The culture of cities की बात करते हैं Mumford. Studies of rural society, studies of rural society की बात करते हैं जे एच काब एंड ब्रूनर। उसके बाद दिया है यहाँ पे सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी, तो सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी की जो पुस्तक है वह पी ए सोरोकिन से संबंधित है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सेकंड।
तो यहाँ पे प्रश्न संख्या नब्बे है जो, तो यहाँ पर आंदोलन दिए हैं और उनसे संबंधित वर्ष दिए हैं, इनको मैच कराना है। तो चंपारण जो आंदोलन है वह 1917 और 18 में हुआ है। खेड़ा आंदोलन जो हुआ है वह 1918 में हुआ है। बारदोली सत्याग्रह आंदोलन 1920 में और मालाबार में मोपला विद्रोह जो हुआ है वह 1921 में हुआ है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा दो तीन चार एक, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से निकाय सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत आते हैं? केवल सरकारी निकाय, केवल संवैधानिक द्वारा संगठित निकाय, सरकार द्वारा पर्याप्त रूप से वित्त पोषित सरकारी और गैर सरकारी निकाय, निजी निकाय जो किसी भी कानून के अंतर्गत न हो। तो 2005 अधिनियम के अंतर्गत वे सभी निकाय आएंगे जो सरकार द्वारा वित्त पोषी हों या गैर सरकारी निकाय हों। अगला प्रश्न है, सिडनी बारबा ने विशुद्ध राजनीतिक संस्कृति के कौन से प्रकार की चर्चा नहीं की है या नहीं बताया है? तो सिडनी बारबा जो है असहभागी की बात नहीं करते हैं राजनीतिक संस्कृति में, संकीर्णता की बात करते हैं, पराधीनता की बात करते हैं और सहभागी की बात करते हैं। अगला है, धर्म, प्रथाएं, न्यायिक निर्णय, लोक रीतियां, व्यवस्थापिका तथा व्यक्तिगत अनुभव, इनमें से कानून के निर्माण में स्रोत कौन-कौन से हैं? तो देखिए, धर्म की भूमिका को भी देखा जाता है, प्रथाओं को भी देखा जाता है, न्यायिक निर्णय को भी देखा जाता है, व्यवस्थापिका को देखा जाता है, इन सबको देखा जाता है। जबकि लोक रीतियाँ, लोक कहावतें, लोकोक्तियाँ को नहीं माना जाता, ना तो किसी भी व्यक्ति के व्यक्तिगत अनुभव को साझा किया जाता है कानून बनाने के लिए। तो राइट आंसर जो हो जाएगा डी, एक दो तीन और पाँच, धर्म, प्रथाएं, न्यायिक निर्णय और व्यवस्थापिका। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। तो अनैतिक व्यापार रोकथाम अधिनियम जो लाया गया था वह उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन में। चिकित्सीय गर्भ समापन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर में लाया गया था कि लिंग जांच या भ्रूण हत्या जो होती है उसके बारे में।
उसके बाद घरेलू हिंसा में महिला संरक्षण अधिनियम 2005 से संबंधित है और यह इस समय प्रेजेंट में जो है सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। इसके अलावा एक होता है कार्य स्थल पर उत्पीड़न अधिनियम जो है 2013 भी पूछा जाता है। उसके बाद हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856, तो यह सभी जो है ऑलरेडी मैच्ड हैं, तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा वन हो जाएगा। एक बार फिर से देख लीजिए, अनैतिक व्यापार रोकथाम अधिनियम 1956, चिकित्सीय गर्भ समापन अधिनियम 1971, घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 और हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856। अगला है, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों द्वारा नीति निर्माण का क्षेत्र नहीं है? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात होती है, निःशस्त्रीकरण की बात भी होती है, पारिवारिक समस्याओं का भी अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा होता है, लेकिन जो है संयुक्त राष्ट्र द्वारा धार्मिक मामलों पर हस्तक्षेप नहीं किया जाता है या विषय नहीं है नीति निर्माण का। अगला है, किस समाजशास्त्री ने उत्तर भारत के गांवों का अध्ययन करके यह निष्कर्ष निकाला कि प्रत्येक गांव अनेक गुटों में विभक्त है? तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वह ऑस्कर लेविस हो जाएंगे, जिन्होंने अपने भारतीय गांव के अध्ययन पर यह निष्कर्ष निकाला कि प्रत्येक गांव अनेक गुटों में विभक्त हैं। और इनके अलावा गुट शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया था वह रेमंड पर्थ ने किया था। अगला प्रश्न है, किन दशकों में भारत में निर्धनता उन्मूलन, विकास तथा वृद्धि, शिक्षा तक पहुंच, नागरिक स्वतंत्रता की सुरक्षा के क्षेत्रों में सिविल सोसाइटी विशेष रूप से गैर सरकारी संगठनों की संख्या बढ़ी? तो यहाँ पे सॉरी फॉर डिस्टरबेंस आ जाता है फ़ोन। यहाँ पे जो है जो राइट आंसर होगा 1990 से 2000, सॉरी ना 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 1970 से 80 के दशक में क्या है, प्राइवेट संस्थाओं को एजुकेशन, निर्धनता उन्मूलन, शिक्षा, नागरिक आदि में जो है सोसाइटियों का, एनजीओ का विशेष महत्व बढ़ जाता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह बी होगा, 1970 से 80 के दशक में जो है गैर सरकारी संगठनों, एनजीओ या प्राइवेट विद्यालयों की जो है पहुंच बढ़ी है।
अगला प्रश्न है, आईपी देसाई, आंद्रे बेतई और उपेंद्री उपेंद्र बख्शी के अनुसार निम्न में से किस पहलू को आरक्षण का आधार बनाया जाना चाहिए? तो इन्हों ये सब जो है इन्होंने जातिगत आरक्षण की जो है आलोचना की है और कहा जाति के आधार पर आरक्षण न देकर हमें आर्थिक आधार को आरक्षण का आधार बनाना चाहिए। अगला है, निम्न में से किसने सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा शब्द का प्रयोग किया था? तो जैसे सभी लोग यह जानते होंगे कि सविनय अवज्ञा शब्द का जो प्रयोग किया था भारत में वह गांधी जी ने किया था, लेकिन यहाँ पूछा है सर्वप्रथम, तो सर्वप्रथम हेनरी डेविड थोरो थे जिन्होंने सविनय अवज्ञा शब्द का प्रयोग किया है। निम्नलिखित में से कौन दबाव समूह की एक विशेषता नहीं है? दबाव समूह या हित समूह करके यह प्रश्न पूछा जाता है, इंटरेस्ट ग्रुप, प्रेशर ग्रुप। इनकी संरचना औपचारिक होती है, सही है, जैसे मजदूर संगठन। इनका निर्माण, ये निर्माण की प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं, यह भी सही है। ये अप्रत्यक्ष रूप में राजनीति करते हैं, यह भी कथन सही है। लेकिन यहाँ पूछा है कौन सी विशेषता नहीं है कि, तो विशेषता ये प्रत्यक्ष रूप से राजनीति करते हैं या सही नहीं है। अगला है, मौन वस्तु विनिमय निम्नलिखित में से किन दो जनजातियों के बीच पाया जाता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह सेमांग और सकाई जनजाति होंगी जिनमें मौन होता है, अर्थात इसमें जब विनिमय होता है ना तो इन दोनों समूहों में क्या होती है, दुश्मनी होती है, लेकिन इन्होंने विनिमय करने के लिए एक नया तरीका अपनाया। अगर इन्हें विनिमय करना, एक विशेष स्थान पे अपना सामान छोड़ देंगे और जो चाहिए होगा उसे वहाँ पे रख देंगे, मतलब उसका संकेत वहाँ पे दे देंगे, और सामने वाला जो दूसरा ग्रुप आएगा और यहाँ छोड़कर वह वस्तु चले गए अपने ग्रुप में आ गए, लेकिन यह आएगा इस वस्तु को लेकर अपने समूह में जाएगा और जो वस्तु इस ग्रुप को चाहिए वह वस्तु इन्हें देगा। सेमांग और सकाई में ऐसा जो है इनमें देखने को मिलता है। Alienation and freedom the factory worker and his industry पुस्तक किसने लिखी है? तो alienation and freedom the factory worker and his industry जो पुस्तक है वह रॉबर्ट ब्लोनर से संबंधित है। अगला है, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने डी स्किलिंग शब्द प्रतिपादित किया है? तो डी स्किलिंग शब्द प्रतिपादित जो किया है वह हे, हैरी ब्रेवरमैन ने किया है। अगला है, अंडरस्टैंडिंग डिजिटल कल्चर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है?
है। तो अंडरस्टैंडिंग डिजिटल कल्चर जो है, डिजिटल कल्चर जो पुस्तक है वह विसेंट मिलर से संबंधित है। अगला है, गृहविहीन होना सामाजिक बहिष्करण का सबसे निम्न स्वरूप है। तो गृहविहीन होना सामाजिक बहिष्करण का सबसे निम्न स्वरूप है, यह कथन संबंधित है। तो यह कथन जो संबंधित है एंथनी गिडिंग से संबंधित है। Homeless is the worst form the social exclusion. अगला प्रश्न है, 19वीं सदी में महिलाओं को सार्वजनिक क्षेत्र से बहिष्कृत रखा गया था क्योंकि औद्योगिक पूंजीवाद ने मध्यम वर्ग के घर को कार्यस्थल से पृथक रखा, सही है। लोग वैतनिक रोजगार में प्रवेश किए थे, उन्हें विशेष क्षेत्रों द्वारा अलग कर दिया गया था, अर्थात श्रम विभाजन कर दिया गया था। उसके बाद स्त्रियों से समझौता किए बिना पुरुष धारा की राजनीति में सफल होना कठिन था। तो यह जो है उपर्युक्त सभी कथन जो है महिलाओं को सार्वजनिक क्षेत्रों से दूर रखने के कारण के रूप में देखे जाते हैं। अगला है सामूहिक उपभोग, मैनुअल कैसेल्स इसकी बात करते हैं 1977 में का अर्थ क्या है? तो सामूहिक उपभोग का अर्थ है सार्वजनिक क्षेत्र जैसे स्वास्थ्य की अस्पताल, सार्वजनिक आवास, सरकारी आवास, एजुकेशन सिस्टम, शिक्षा आदि सेवाओं का प्रावधान जो है सामूहिक उपभोग के रूप में देखा जाता है। निम्न में से किसने व्हाट इज प्रॉपर्टी नामक पुस्तक लिखी है? तो पियरे जोजफ जोसफ प्रूधो जो है व्हाट इज प्रॉपर्टी पुस्तक के लेखक हैं। अगला है वाशिंगटन स्थित वर्ल्ड वॉच संस्थान किससे संबंधित है? तो वर्ल्ड वॉच जो है पर्यावरण अनुसंधान से संबंधित है। अगला प्रश्न है श्रम विभाजन सॉरी श्रम के सांस्कृतिक विभाजन से संबंधित किसकी स्थिति को निम्नलिखित कथन में से समेकित किया जा सकता है? श्रम का लिंग आधारित विभाजन न केवल सार्वभौमिक है बल्कि यह होने का कोई खास कारण भी नहीं है। तो यह कथन किसने दिया है? तो अन्ना ओकले अपने जेंडर स्टडी में यह कथन देती हैं। अगला है निम्न में से कौन पर्यावरणीय आंदोलन नहीं है? पर्यावरण से संबंधित आंदोलन नहीं है। बिश्नोई आंदोलन पर्यावरण से संबंधित है। चिपको आंदोलन भी पर्यावरण से संबंधित है। अप्पिको आंदोलन भी पर्यावरण से संबंधित है। तो चिपको हमारा उत्तराखंड में, अप्पिको हमारा जो है कर्नाटक में और बिश्नोई आंदोलन राजस्थान में पेड़ों को बचाने के लिए किए गए आंदोलन हैं, जबकि बारदोली आंदोलन किसान आंदोलन से संबंधित है।
1972 में क्लब ऑफ रोम में एक कंप्यूटर मिथ्याभास चलाया जिसका उद्देश्य यह पता करना था कि सीमित साधनों संसाधनों को एक ग्रह पर क्या नतीजे होते हैं। अध्ययन के परिणाम को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है। तो यहाँ राइट आंसर होगा वृद्धि की सीमा, अर्थात एक समय जनसंख्या वृद्धि की एक सीमा ऐसी आएगी जो सभी संसाधनों का दोहन कर लेगी, वह उस ग्रह का अंत होगा। अगला है the unquiet woods ecology changes and peasant resident in Himalayas. तो यह पुस्तक किससे संबंधित है? तो रामचंद्र गुहा से संबंधित है। The unquiet woods ecological changes and the peasant residents in the Himalayas. अगला है मनुष्य की गतिविधि का संपूर्ण ग्रीन हाउस गैस गैस उत्सर्जन से जलवायु पर प्रभाव का माप, मतलब कितना कार्बन डाइऑक्साइड आप उत्सर्जित करते हैं और कितना जलवायु परिवर्तन में योगदान करते हैं, यह कहलाता है। तो यह जो कहलाता है ना, वह कार्बन फुटप्रिंट कहलाता है। मतलब फैक्ट्रियों या अन्य किसी भी माध्यम से वह देश कितना कार्बन उत्सर्जित करता है और क्लाइमेट चेंज में कितना कार्बन उत्सर्जन करने में उसका योगदान है। यहाँ तक कि कार्बन फुटप्रिंट की खरीद फरोख्त भी चलती है। ऐसे को पता होना चाहिए कि जो अल्प विकसित हैं उनके अनुसार जो है विकसित समाज उनसे जो है पैसे देकर उनका जो है उनके हिस्से का जो है कार्बन खुद उत्सर्जन करते हैं, अर्थात अपने जो सर्वाधिक उत्सर्जन करते हैं उन्हें पैसे देकर बरोबर कर लेते हैं। अगला है पर्यावरणीय नस्लवाद क्या है? तो पर्यावरणीय नस्लवाद वह तरीका है जिसके द्वारा गरीबों विशेषकर अल्पसंख्यकों में पर्यावरणीय खतरे अधिक होते हैं। अगला है किसने कहा कि संसाधन अंकगणितीय अनुक्रम से बढ़ते हैं, एक दो तीन चार, जबकि ज्यामितीय जनसंख्या जो है ज्यामितीय अनुक्रम में बढ़ते हैं दो चार छः आठ दस इस हिसाब से। तो यहाँ राइट आंसर होगा माल्थस का एक प्रसिद्ध कथन स्टेटमेंट है जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन माइकल सरनिया द्वारा बताए गए दरिद्रता जोखिम मॉडल का हिस्सा नहीं है? दरिद्रता जोखिम मॉडल का हिस्सा अर्थात व्यक्ति भूमिहीन होगा तब भी दरिद्र होगा, बेरोजगार होगा तभी दरिद्र होगा, बेघर होगा फिर भी दरिद्र होगा, लेकिन अगर वह अकेला है, सिंगल है, तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि वह दरिद्र है। तो यहाँ राइट आंसर डी हो जाएगा।
अगला है, इनमें से कौन भारत के बिजली उत्पादन का एक प्रमुख स्रोत नहीं है? यहाँ पे पूछा है प्रमुख स्रोत नहीं है, तो राइट आंसर होगा जियोथर्मल का बहुत ही निम्न योगदान है भारत के बिजली उत्पादन में। इसके अलावा कोयला जो है प्राथमिक या प्रमुख स्रोत के रूप में देखा जाता है। गैस, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन अर्थात हाइड्रो अर्थात जल से उत्पादित बिजली जो है, इन सबका जो है सर्वाधिक उपयोग किया जा रहा है। अगला है, संयुक्त राष्ट्र सामान्य सभा द्वारा किस दशक को प्राकृतिक आपदा का अंतर्राष्ट्रीय दशक घोषित किया गया था? तो यहाँ पे प्रश्न है कि किस दशक को प्रा, प्राकृतिक अंतर्राष्ट्रीय दशक घोषित किया गया था? तो राइट आंसर होगा 1990 से 2000 के दशक को अंतर्राष्ट्रीय आपदा दशक घोषित किया गया है। अगला है, यूनियन कार्बाइड रासायनिक कीटनाशक संयंत्र दो हज़ार चौरासी में गैस रिसाव के फलस्वरूप हजारों लोग मारे गए थे, यह स्थित है। तो मध्य प्रदेश के भोपाल में गैस कांड हुआ था जिसमें यूनियन कार्बाइड रासायनिक कीटनाशक, तो यहाँ कार्बाइड रासायनिक कीटनाशक यह भी याद रखेंगे, कभी-कभी गैस सीधा प्रश्न पूछता है कि भोपाल में किस गैस का रिसाव हुआ था, तो यूनियन कार्बाइड रासायनिक कीटनाशक। तो यहाँ पे बहुत से लोग मारे गए थे, वह भोपाल में स्थित है। इसे भोपाल गैस त्रासदी के नाम से भी जाना जाता है। अगला है, प्रसिद्ध जनन जनसंख्या शास्त्री आशीष बोस, आशीष बोस की एक अवधारणा पूछी जाती है, रुग्ण भूमिका, नहीं सॉरी रुग्ण भूमिका नहीं, बीमारू राज्य। हाँ, बीमारू राज्य अर्थात उसी से संबंधित यह प्रश्न भी है। तो आशीष बोस द्वारा जो बीमारू राज्य की अवधारणा दी गई थी उसमें इन्होंने कहा कि जनसंख्या समस्या के लिए कौन से चार राज्य जिम्मेदार हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पिछड़ेपन के लिए कौन से राज्य जिम्मेदार हैं। इन्होंने कहा कि यह बीमारू राज्य हैं जो कि राष्ट्र की जनसंख्या में वृद्धि करते हैं, अर्थात अर्थ आर्थिक व्यवस्था में बाधक बनते हैं। तो बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश की बात इन्होंने कही है। अगला है, किस विद्वान ने सेक्स से जुड़े मतभेद को तीन स्तरों में बांटा है? प्राथमिक मतभेद, माध्यमिक मतभेद, तृतीयक मतभेद। तो यहाँ राइट आंसर जो होगा हैवलॉक एलिस जो है, इन्होंने सेक्स से जुड़े मतभेदों को प्राथमिक मतभेद, द्वितीयक मतभेद और माध्यमिक मतभेद मतभेद के रूप में चर्चा की है। अगला है दी सेकेंड पुस्तक, दी सेकेंड सेक्स पुस्तक किसकी है? तो द सेकेंड सेक्स पुस्तक जो है सिमोन दी बुआ की है। अगला है, किसने कहा कि लिंग विभिन्नता सांस्कृतिक उत्पाद है?
किसने कहा कि लिंग विविधता सांस्कृतिक उत्पाद है? तो यह राइट आंसर होगा लीला दुबे से संबंधित यह कथन है। इन्होंने लिंग विभिन्नता को सांस्कृतिक उत्पाद माना है। अगला है घरेलू हिंसा अधिनियम संरक्षण अधिनियम 2005 आया था, वो लागू कब किया गया था? तो यह लागू हुआ था 26 अक्टूबर 2006 में। अगला है किसने कहा कि संरचनाओं में बिना प्रकार्यों में परिवर्तन हुए परिवर्तन घटित नहीं हो सकता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह हर्बर्ट स्पेंसर है, जिसका मानना है कि संरचनाओं में अगर परिवर्तन करना है तो प्रकार्यों में भी परिवर्तन होना चाहिए। प्रकार जब परिवर्तित होंगे तभी जो है संरचनाओं में परिवर्तन होगा। अगला है किसने कहा कि परिवार पति पत्नी एवं बच्चों से निर्मित एक जैविक सामाजिक इकाई है? तो यह जो कथन संबंधित हुआ वह इलियट और मैरिल से संबंधित है कि परिवार पति पत्नी और बच्चों से निर्मित एक जैविक सामाजिक इकाई है। अगला है निम्नलिखित आयामों अर्थात क्षेत्रों में से कौन सा एक आयाम ग्लोबल जेंडर गैप सूचकांक में सम्मिलित नहीं है? तो ग्लोबल जेंडर सूचकांक में जो है साहित्यिक आयाम को शामिल नहीं किया जाता है, जबकि आर्थिक, राजनैतिक और शैक्षणिक आयामों को शामिल किया जाता है। सॉरी। अगला प्रश्न है किसने ईर्ष्या को एक प्रकार का भय जो किसी अधिकार को बनाए रखने की इच्छा से संबंधित है के रूप में परिभाषित किया है? तो डेकार्ट है कि इन्होंने ईर्ष्या को कहा कि यह एक प्रकार का भय होता है जो किसी अधिकार को बनाए अर्थात स्थिर रखने से संबंधित होता है। यह मत किसका है या किस सिद्धांत से संबंधित है कि वृद्धा समाज वृद्धावस्था तक पहुंचने पर लोगों को जिम्मेदारी के पदों से हटाकर अपने व्यवस्थित संचालन को आगे बढ़ाता है, अर्थात उनको उनके पद से रिटायरमेंट प्रदान करता है। इसका मतलब यही है। तो यह जो राइट आंसर होगा यहाँ पे डिसएंगेजमेंट थ्योरी के रूप में देखा जाता है इसको, या विघटन सिद्धांत के रूप में, कि जब व्यक्ति एक निश्चित उम्र पड़ाव पे पहुंच जाता है तो उसके पद से उसको रिटायरमेंट कर दिया जाता है।
अगला है रूपावली या पैराडाइम विश्व को सामान्य तरीकों से देखने का माध्यम है जो यह सुझाव देता है कि विज्ञान में क्या देखना, करना और सैद्धांतिकरण होना चाहिए। यह किसके विचार हैं? तो पैराडाइम तो पैराडाइम की जो बात करते हैं वो थॉमस कुहन। इनकी मानना है कि पैराडाइम विश्व को सामान्य तरीके के देखने का एक माध्यम है जिस जो यह सुझाव देता है कि हमें विज्ञान को किस तरह से देखना और किस तरह सिद्धांतों का प्रतिपादन करना चाहिए। अगला है, किसने कहा या देखा कि विज्ञान किसी भी संसार की वास्तविकताओं को सत्यापित नहीं कर सकता है? इस कार्य मिथ्या सिद्धि, इसका जो है कार्य मिथ्या सिद्ध करना है और यह दिखाना है कि क्या नहीं है और क्या नहीं होगा। तो यह कथन किससे संबंधित है? तो यह जो कथन संबंधित है यह कार्ल पॉपर से संबंधित है। इन्होंने देखा कि विज्ञान कभी भी संसार की वास्तविकताओं को सत्यापित नहीं कर सकता, केवल इसका कार्य इन्होंने कहा कि मिथ्या सिद्ध करना है और यह दिखाना है कि क्या नहीं है और क्या नहीं होगा। अगला प्रश्न है, वैज्ञानिक कार्य चार प्रमुख मानदंडों पर आधारित होते हैं, इनमें से कौन गलत है? सार्वभौमिकता, संकीर्णता, निष्पक्षता, संगठित संशयवाद। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा, विज्ञान में संकीर्णता को नहीं देखा जाता है। अगला प्रश्न है, डोना हारवे उन्नीस सौ इक्यानवे में एक बहुत ही उकसाने वाली किताब सिमियंस साइबोबर्ग एंड ह्यूमन प्रकाशित की है। यहाँ साइबोबर्ग से तात्पर्य है संकर पौधा, संकर प्रणाली, संकर खाना या संकर तकनीक। तो यहाँ होगा संकर प्रणाली या प्राणी। तो अगर आप हॉलीवुड पिक्चर देखे होंगे तो उसमें साइबोबर्गस की बात की गई है, जिसमें क्या होता है, इंसानों के अंदर उनका किसी अंग टूट या खो जाने पर उनमें जो है मशीन, मशीनी अंग लगाए जाते हैं। तो इसे इन्होंने साइबोबर्ग कहा है कि आधा इंसान और आधा मशीन जो होता है वही संकर प्रणाली हो, साइबोबर्गस होता है। ऐसी संस्करण की व्यवस्था से सूचना अमीर हैव्स और गरीब हैव्स not पर आधारित है जो नई सूचना तकनीक के विकास से जुड़ी होती है। तो यहाँ अमीर हैव्स, गरीब हैव्स not, मतलब अमीरों के पास है और गरीबों के पास नहीं है। तो इस प्रकार की सूचना प्रणाली के वर्गों का जो विभाजन होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं साइबर क्लास।
मतलब कुछ लोगों के पास इंटरनेट की सुविधाएँ होती हैं, कुछ लोगों के पास नहीं होती हैं। तो जिनके पास होती हैं उन्हें साइबर क्लास कहा गया, जिनके पास नहीं होता है उन्हें हैप्स नॉट वर्ग कहा है। अगला है, इनमें से कौन सूचना युग का भाग नहीं है? डिजिटल, विश्लेषणात्मक, उच्च तकनीक, कंप्यूटिंग। तो यहाँ पूछा है सूचना युग, तो सूचना युग से विश्लेषण जो है संबंधित नहीं है, तो राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। अगला है, किस मार्क्सवादी मार्क्सवादी दार्शनिक ने देखा कि बहुत सारे संस्थाएँ राजतंत्र से स्वतंत्र हुए हैं, राज्य से स्वतंत्र होते रहते हुए भी प्रभुत्व वाली विचारधाराओं को पुनः पेश करने का कार्य करते हैं, जिससे उन्होंने वैचारिकी राज्य तंत्र कहा, आइडियोलॉजी स्टेटस ऑपरेट्स कहा है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा लुइस अल्थ्यूजर। और उदाहरण के तौर पे ऐसे तथ्यों को हम कहाँ देखेंगे? रूस में, चीन में। इन्होंने अवधारणा के रूप में जो है दिया है कि वह संस्थान जो है राज्य से स्वतंत्र तो रखते हैं, लेकिन उन पे एक विचारधारा बहुत ज़्यादा हावी होती है। अगला है, किसने इनमें से कौन आधुनिक समाज के सार्वजनिक और व्यक्तिगत क्षेत्रों में परिवर्तन से जुड़े हुए हैं? तो सार्वजनिक और व्यक्तिगत क्षेत्रों में परिवर्तन से की बात करते हैं जो है जुर्गेन हैबरमास। अगला है, ऐसा समाज जो प्रशासन एवं नियंत्रण हेतु सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर निर्भर रहती है तथा इसके परिणाम स्वरूप रोजमर्रा की जिंदगी की बारा एकदम बारीकी से जो है निगरानी करती है, सूचना और प्रौद्योगिकी पर निर्भर करती है, ये हमारा की पॉइंट हो जाएगा। और बारीकी से निगरानी होती है तो ऐसे समाजों को निगरानी समाज कहा गया है या सर्विलांस सोसाइटी। जैसे आज के समाज में हर जगह कैमरे लगे हुए हैं समाज पर निगरानी रखने के लिए, तो वह सर्विलांस सोसाइटी होगा। जैसे चीन हो गया, अमेरिका, आप चले जाएंगे वहाँ पे हर स्ट्रीट, हर गली में आपको कैमरे, हर मकान पे आपको कैमरे मिल जाएंगे। तो ऐसे को निगरी निगरानी समाज के रूप में भी देख सकेंगे। तो अगर देखा जाए चीन इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है। चीन में आपको सर्वाधिक कैमरों वाला देश भी कहा जा सकता है जो कि इंस्टॉल्ड है। यह मान्यता कि असली दुनिया हमारी ज्ञान इंद्रियों से स्वतंत्र रूप से मौजूद है तथा वैज्ञानिक सोच की वस्तु ही वास्तविक संरचना है। वास्तविक संरचना वे हैं जो घटनाएं उत्पन्न करती हैं, उनसे अटूट रहती हैं या कहलाती हैं। तो यह जो है वास्तविक संरचना की बात कौन सी बात करती है? जो ज्ञान इंद्रियों से मौजूद होता है, असली दुनिया। तो यह यथार्थवाद रिले रियलिज्म की, की बात करता है, जो कि जो समाज में वास्तविकता है उसकी ही चर्चा होती है। एक धार्मिक विश्वास क्या है? तो एक धार्मिक विश्वास जो है ज्ञान और सत्य के कथन के रूप में देखा जाता है, एक धारणा और विचार के रूप में भी देखा जाता है, समूहों द्वारा साझा की गई वास्तविकता को समझने की एक प्रणाली के रूप में भी देखा जाता है। तो यहाँ राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला है, किसके अनुसंधान के अनुसार प्रोटेस्टेंट नैतिकता कठिन परिश्रम के लिए प्रेरणा प्रदान करती है? तो धर्म जो है पूंजीवाद के लिए प्रेरणा प्रदान करती है, ऐसा मैक्स वेबर का मानना है। अगला है, किसने अपनी पुस्तक द ब्यूटीफुल ट्री में विद्वानों के इन गलत धारणाओं का उल्लेख किया है कि भारत में अंग्रेजों के आने से पहले शिक्षा की स्थिति खराब थी? तो धर्मपाल ने यह उल्लेख किया है अपनी पुस्तक ब्यूटीफुल ट्री। इन्होंने यह धारणा को नकारा है कि अंग्रेजों से पहले जो है भारत की जो है एजुकेशन बहुत ख़राब नहीं थी, बहुत अच्छी थी। ब्रिटिश भारत में ब्रिटिश शासन के अधीन सर्वप्रथम तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना कब की गई थी? तो यह अठारह सौ सत्तावन में मद्रास, मुंबई और कोलकाता में किया गया था। यहाँ कुछ धार्मिक संगठन दिए गए हैं, वे हैं कौन से मध्यकालीन धार्मिक संगठन हैं? तो मध्यकालीन संगठन में जो है शंकराचार्य का धार्मिक संगठन, रामानुज का धार्मिक संगठन, चैतन्य का धार्मिक संगठन और वल्लभाचार्य का धार्मिक संगठन जो मध्यकालीन धार्मिक संगठन है। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा डी। और जबकि दयानंद सरस्वती का धार्मिक संगठन जो है वह आधुनिक काल का है। अगला है, किसने अपनी पुस्तक सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी में इस बात पर विशेष बल दिया है कि सामाजिक वातावरण कला से संबंधित सामाजिक प्रक्रियाओं को कला की आत्मनिर्भरता की रचनात्मक प्रक्रिया का महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। इससे पीछे आप यह पुस्तक देख चुके हैं कि सोरोकिन की है और यही बात करते हैं कि सामाजिक वातावरण कला से संबंधित है, सामाजिक प्रक्रियाओं से कला की आत्मनिर्भरता एवं रचनात्मक प्रक्रिया महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। अगला है, नारीवादी की कौन सी लहर में नारीवादियों ने जैविक भिन्नता के लिए सेक्स का तथा जैविक भिन्नता के लिए सेक्स का अर्थात सेक्स का और सामाजिक भिन्नता के लिए जेंडर जेंडर शब्द का जो है प्रयोग किया गया था। तो यहाँ राइट आंसर जो होगा नारीवादी के दूसरी लहर लहर में जो है जैविक भिन्नता के लिए सेक्स और सामाजिक भिन्नता के लिए जेंडर शब्द का प्रयोग किया गया। नीचे जो है सुमेलित करना है। दिए गए कूटों के अनुसार सूची एक में हरे कृष्ण आंदोलन, तो हरे कृष्ण आंदोलन जो संबंधित है वह हमारा स्वामी प्रभुपाद से संबंधित है। आर्य समाज के संस्थापक के रूप में जाना जाता है स्वामी दयानंद सरस्वती को। भावातीत ध्यान आंदोलन की बात जो है महर्षि महेश योगी द्वारा की गई है और ब्रह्म समाज की आंदोलन राजा राम मोहन राय द्वारा किया गया था। तो यहाँ राइट आंसर जो होगा तीन चार अर्थात एक हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आगबर्न के सिद्धांत के अनुसार सांस्कृतिक विडंबना क्या है? तो आगबर्न के अनुसार सांस्कृतिक विडंबना जो होती है वह होती है नए आविष्कारों के लिए संस्कृति के गैर तकनीकी पहलुओं को समायोजित करने में देरी, अर्थात जो आविष्कार ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हैं और जो गैर तकनीकी पहलू होते हैं वह बहुत धीरे धीरे अर्थात उसके मुकाबले बहुत देरी होती है। और इसे उनकी भाषा में कहें तो भौतिक संस्कृति की तुलना में अभौतिक संस्कृति में देरी से परिवर्तन होना, अर्थात इनके बीच जो गैप हो जाता है उसे ही सांस्कृतिक विडंबना कहते हैं। हाल के अनुसार सांस्कृतिक पहचान क्या है? तो हाल एक समाजशास्त्री हैं, तो इनके अनुसार जो है सांस्कृतिक पहचान क्या है? किसी भी व्यक्ति में होने वाले एक आवश्यक और अपरिवर्तनीय पहलू, हमारे बारे में लगातार बदलते विवरण, सभी संस्कृतियों का एक निश्चित और सार्वभौमिक धारणा होती है, जीन द्वारा निर्धारित जैविक विशेषता। तो यहाँ राइट आंसर जो होगा हमारे बारे में लगातार बदलते विवरण सांस्कृतिक पहचान है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।